नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. उत्तर प्रदेश के विधानसभा में जिस तरीके से जो कुछ चल रहा है वो योगी आदित्यनाथ के लिए शायद आने वाले वक्त में सही नहीं चल रहा है। कहा जा रहा था कि दिल्ली में जिस वक्त उत्तर प्रदेश के नेताओं का जुटान हुआ, प्रधानमंत्री मोदी ने बीच में आए, उन्होंने मीटिंग में योगी आदित्यनाथ के बारे में किसी भी बात को करने से इनकार कर दिया था, लेकिन ऐसा लगता है कि वैसा नहीं है, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य ने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि सरकार से बड़ा संगठन है और इस बयान पर वो लगातार अड़े हुए भी हैं। और ये यूपी की विधानसभा में भी देखने को मिला, जिस वक्त नजूल जमीन का बिल योगी आदित्यनाथ की सरकार ने विधानसभा में पास किया। हालांकि कुछ बीजेपी विधायक और कुछ समाजवादी पार्टी के विधायकों ने इसकी खिलाफत जरूर की, लेकिन उसके बावजूद भी विधानसभा में इस बिल को पास करवा लिया गया। उसके बाद बिल गया विधान परिषद में, जहां इस बिल को बड़ा और करारा झटका लगा और झटका दिया है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने, जिन्होंने इस बिल को समिति के पास विचार के लिए भेज दिया गया। तो एक बार फिर से ये सरकार से बड़ा संगठन वाला बयान सच होता दिखा, जब नजूल भूमि विधेयक विधानसभा में पास होने के बाद विधान परिषद में जाकर अधर में लटक गया। बीजेपी विधायकों ने की, की विरोध की प्रवाह परवाह योगी आदित्यनाथ ने नहीं की, उसके बावजूद इसको बिल को पास करवा लिया, लेकिन भूपेंद्र चौधरी ने विरोध करके सीधे तौर पर बिल को प्रवर समिति को भेजने के लिए मजबूर कर दिया। इसके बाद नजूल भूमि विधान परिषद में जाकर लटक गया। अब सवाल उठने लगा कि नजूल संपत्ति विधेयक ने क्या साबित कर दिया, क्या वाकई में सरकार से बड़ा संगठन है? जिस तरीके के नतीजे इस बार लोकसभा चुनाव में आए हैं, उसके बाद से लंबी उठापटक उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रही है। प्रवर समिति को भेजने का मतलब है अब इस बिल पर दोबारा से विचार होगा। समिति अगर कहेगी कि यह बिल वाकई में पास होने लायक है तभी यह बिल पेश किया जा सकता है, वरना नहीं किया जा सकता। कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह, कांग्रेस विधायक आराधना मिश्रा ने इस बिल का विरोध जताया। इस बिल के विरोध में सिद्धार्थनाथ सिंह और हर्षवर्धन वाजपेयी ने भी आपत्ति दर्ज करवाई और जिन दो विधायकों ने आपत्ति दर्ज करवाई वो इलाहाबाद से ही आते हैं और इलाहाबाद से ही केशव प्रसाद मौर्य आते हैं। ये विधायक बीजेपी अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे। उसके वहां मुलाकात कर भूपेंद्र चौधरी के सामने, केशव प्रसाद मौर्य के सामने इन्होंने अपनी आपत्ति जताई और कहा कि बिल अगर पास होता है तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी को 2027 में भारी नुकसान हो सकता है। विधानसभा में बिल का विरोध करने वाले बीजेपी के विधायक सिद्धार्थनाथ सिंह और हर्ष वाजपेयी प्रयागराज से आते हैं, ये मैंने आपको बताया। विधानसभा में बिल पास क्यों करवाया गया जब विधान परिषद में ऐसा कुछ नहीं था, तो वो भी समझ लीजिए।
बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी के विरोध जताने के बाद योगी सरकार के नजूल बिल के लटकने से सियासी चर्चाएं तेज हो गई। यूपी में बीजेपी सरकार आने के बाद यह पहला मौका है जब विधानसभा से पास होने के बाद कोई बिल को उस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने विधेयक का विरोध करते हुए विधान परिषद में लटकवा दिया। ऐसे में सवाल उठता है कि अगर इस विधेयक को प्रवर समिति ही भेजना था तो सरकार इसे विधानसभा में पास ही क्यों करवाने के लिए लाई और पास करवाया ही क्यों? ऐसे में कहा जा रहा है कि क्या सरकार से बड़ा संगठन की बात विधान परिषद में सही साबित हो गई है। तो जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ को सीधे तौर पर कहें कि बेइज्जती की गई है या फिर योगी आदित्यनाथ की उपेक्षा जिस तरीके से कहा जा रहा है कि की गई है, जब पता था कि नजूल संपत्ति का जो बिल है वो विधानसभा में पास करवा लिया गया है, तो फिर भूपेंद्र चौधरी ने क्या योगी आदित्यनाथ से बदला लिया है? केशव प्रसाद मौर्य ने क्या बदला लिया है? उन्हीं के विधायकों ने विरोध किया जो इलाहाबाद से आते हैं और दिखा दिया कि सरकार से बड़ा वाकई में संगठन है, क्योंकि संगठन एकजुट है, उसमें केशव प्रसाद मौर्य हो या फिर ब्रजेश पाठक हो या फिर भूपेंद्र चौधरी हो। आप नजूल संपत्ति बिल को भी समझ लीजिए एक बार कि ये बिल आखिर है क्या। तो अठारह सौ सत्तावन की जिस वक्त क्रांति हुई थी भारत को आजाद करवाने की, तो अंग्रेजों ने जो क्रांतिकारी भारत के जो वीर थे उनकी जो संपत्ति थी वो उन पर कब्जा कर लिया था, जिसके बाद फिर अंग्रेज चले गए। तो जो संपत्ति पर अंग्रेजों ने कब्जा किया था वो संपत्ति सरकार की संपत्ति घोषित कर दी गई और फिर तमाम संगठनों को, संस्थाओं को, तमाम लोग इन नजूल की जो भूमि होती है उसे लीज पर ले लेते हैं। तमाम आपके चर्च, तमाम आपकी जो है सरकारी संस्थाएं, डाक पोस्ट हो या फिर पुलिस थाने हो, पुलिस चौकी हो, इस तरीके के तमाम संस्थान नजूल की जमीनों पर चल रहे हैं। और इस विधेयक में यह भी कहा गया है कि जो प्राइवेट संस्थाएं चल रही हैं नजूल की भूमि पर, उनकी जो लीज है वो रिन्यू नहीं की जाएगी। मुरादाबाद का एक मामला आया जहां एक चर्च को लेकर, एक चर्च की जमीन रिन्यू होनी थी लीज की, वो योगी आदित्यनाथ ने इस कानून के तहत अब उसको है योगी आदित्यनाथ की सरकार ने इनकार कर दिया कि नजूल की जो भूमि है उसकी लीज को अब रिन्यू नहीं किया जाएगा। तभी से यह सारा विवाद गरमाया है। हालांकि अभी सिर्फ विधेयक पास विधानसभा में हुआ था, इसके जो लीगल पॉइंट्स थे वो अभी नहीं बनाए गए थे, ना ही उनके बारे में चर्चा की गई थी कि वो क्या होंगे क्या नहीं होंगे। बावजूद इसके भी क्या दिल्ली से आदेश मिला था केशव प्रसाद मौर्य को और आपका भूपेंद्र चौधरी को, जिसकी वजह से योगी आदित्यनाथ के इस बिल की विधान परिषद में खिलाफत की गई। तो इसके बाद योगी आदित्यनाथ जरूर कुछ बड़ा स्टेप उठाएंगे, जरूर कुछ तगड़ा एक्शन तो जरूर लेंगे। इससे पहले योगी आदित्यनाथ जो है एक दिन पहले ये बात कह चुके थे कि मैं किसी का नौकर नहीं हूं, मैं किसी की नौकरी करने के लिए सीएम की कुर्सी पर नहीं बैठा हूं, बल्कि मैं जनता की सेवा करने के लिए बैठा हूं। तो क्या ये बात दिल्ली को बुरी लग गई और दिल्ली ने आदेश दिया कि जो बिल लाया जा रहा है विधान परिषद में वो पास ना करवाया जाए। तो जो भी कुछ इसके अंदरूनी पॉइंट्स होंगे, अंदरूनी जो कुछ सियासी बातचीत दिल्ली और संगठन उत्तर प्रदेश के बीच हुई है वो भी जल्दी सामने आ जाएगी। लेकिन जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ की बेइज्जती सदन में की गई है उसके बाद अब दिल्ली को यह बहुत भारी पड़ने वाला है। तो जिस तरीके से भूपेंद्र चौधरी ने विधान परिषद में बिल पास नहीं होने दिया, आपत्ति जता दी, उस पर क्या कुछ आपकी राय कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।